नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 23 अक्टूबर 2024 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है बुधवार का है, क्रोधिनाम संवत्सर है, सूर्य का दक्षिणायन चल रहा है, हेमंत ऋतु है, अश्विन महीने की कृष्ण पक्ष की सातवीं तिथि है, नक्षत्र पुनर्वसु है, योग शिव है। दिन का जो करण है वो विष्टि है और जो रात का करण है वह भव है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वो शुरुआत होगा सुबह दस बजकर पैंतालीस मिनट से लेकर बारह बजकर ग्यारह मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर ग्यारह बजकर सैंतालीस मिनट से लेकर बारह बजकर पैंतीस मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वो शुरुआत होगा दोपहर बारह बजकर ग्यारह मिनट से लेकर एक बजकर छत्तीस मिनट तक और यमगंड काल प्रातः सात बजकर तिरपन मिनट से लेकर नौ बजकर उन्नीस मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है, यह चंद्रमा संपूर्ण दिन मिथुन राशि में भ्रमण करेगा। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आज के दिन घूमना फिरना ज्यादा हो सकता है, ट्रैवलिंग ज्यादा हो सकते हैं, महत्वपूर्ण काम भी आप हाथ में ले सकते हो। कमिटमेंट प्रोमिसेस के लिए आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। घर के जो लोग हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आज के दिन कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। उसी प्रकार महत्वपूर्ण इन्वेस्टमेंट भी होने की संभावना काफी अच्छी बन रही है। छोटे मोटे खर्चे रह, रहेंगे, लेकिन दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। खास करके आज के दिन आपके जो भाई बहन होंगे, सिबलिंग होंगे, उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय आज के दिन कमिटमेंट प्रोमिसेस वाली बातें नहीं करना। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आज आपको कॉन्फिडेंस एनर्जी लेवल जबरदस्त देखी जाएगी। जो काम आप हाथ में लोगे पूरे होते हुए नजर आएंगे। आज आपका मूड भी काफी अच्छा देखा जाएगा। सिर्फ आज के दिन आपके जो खर्चे रहेंगे उस पर थोड़ा ध्यान देना होगा। अनवांटेड खर्चे ज्यादा हो सकते हैं। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके आज के दिन घूमना फिरना ज्यादा हो सकता है। उसी प्रकार महत्वपूर्ण काम भी अब आपने ले सकते हो, लेकिन थोड़ा सा एक्सर्शन ज्यादा हो सकता है, थकावट ज्यादा देखी जा सकती है। जो आपका मूड है वो काफी अच्छा देखा जाएगा, आपके आपकी जो एनर्जी है वो बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आज का जो दिन है आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। आपके जो मित्र परिवार है उनसे आपको कुछ अच्छी सलाह भी मिल सकती है। हालाँकि आज का जो दिन है जो स्ट्रेस टेंशन है वो थोड़ा बड़ा रहेगा। कमिटमेंट प्रोमिसेस वाली बातें आज के दिन बिल्कुल भी नहीं करना। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय जिसकी वजह से आपके जीवन की दिशा बदल जाए आज के दिन बिल्कुल भी नहीं लेना। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके कार्य क्षेत्र से रिलेटेड महत्वपूर्ण काम आज के दिन होने की संभावना बहुत ही अच्छी बन रही है। उसी प्रकार आपके काम की एप्रिसिएशन भी देखी जाएगी। आपके जो सहकर्मी होंगे उनसे आपको काफी अच्छी मदद भी मिल सकती है, अपॉर्चुनिटी वगैरह भी काफी अच्छी मिल सकती है। सिर्फ आपके जो खर्चे रहेंगे उस पर थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण भ्रमण है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए और शुभ फलदायी भी साबित होगा। आज के दिन जो भी काम करोगे उसमें आपको सफलता मिलती हुई नजर आएगी। कॉन्फिडेंस एनर्जी लेवल जबरदस्त देखी जाएगी। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहां पर भी आपका जो काम करने का तरीका है वो काफी अच्छा देखा जाएगा। छोटी मोटी बातों के लेकर तकरार हो सकती है, लेकिन दिन आपके लिए भाग्यशाली साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना होगा, स्वास्थ्य की समस्याएं सामने आ सकती है। आज के दिन जो काम हाथ में लगे वो पूरे होने की संभावना थोड़ी कम दिखाई दे रही है। किसी भी काम की शुरुआत आज के दिन नहीं करना। हालाँकि आने वाला जो समय है उसमें आपका जो कॉन्फिडेंस है वो काफी अच्छा देखा जाएगा। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी हारमोनी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है, लेकिन आने वाले समय में आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज्यादा आवश्यक होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। खास करके किसी भी काम की शुरुआत आज के दिन नहीं करना, स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना आवश्यक होगा। कार्य क्षेत्र से रिलेटेड छोटी मोटी बातें आज के दिन सामने आ सकती है। आने वाले समय में आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ जो बातें हैं वह थोड़ी सी एक्सट्रीम पर जा सकती है। खुद पर कंट्रोल करना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। खास करके अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं, आप दोनों में जो हार्मनी है वो बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है। अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो भी जो बातें हैं जैसा आप चाहते हो उस प्रकार से होगी, आपके अंदाज है वह सही साबित होते हुए नजर आएंगे। आने वाले दिनों में थोड़ा सा स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। खास करके आज के दिन जो दिन है आप घर पर रहना पसंद करोगे, आराम करना पसंद करोगे और वह आराम आपको मिलेगा भी। घर के जो लोग हैं उनके साथ आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। आने वाले दो दिनों में जो भी गर्भवती महिला है मीन राशि की, उन्होंने स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना होगा। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, तो थोड़ा सा चौकन्ना रहना आवश्यक होगा। तो दोस्तों ये था दिनांक 23 अक्टूबर 2024 का संपूर्ण राशिफल। धन्यवाद।